मैं दोबारा नहीं कहूंगा कि आप इस वीडियो को लास्ट तक देखो। हाँ, जिन जिनको आज से अखंड brahmchari बनना है वो इस वीडियो में बताए गए चार नियमों में से तीन नियमों को Follow कर लेना बस। जितने साल का चाहोगे उतने साल के लिए brahmchari बन जाओगे, एक साल, दो साल, पाँच साल, दस साल। सबसे पहले अपने दिमाग से ये भ्रम निकाल दो कि आपको brahmcharya अपनाने के लिए कुछ करना भी होता है। आपको अलग से कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। जो करते आ रहे हो, रहना, खाना, पीना, सोना, मेहनत करना, बस इसको सही ढंग से करो और यौन संयम में रहो। अब यौन संयम क्या है? ये brahmcharya का दूसरा नाम है और इसका मतलब ये है कि अपनी इंद्रियों पर संयम रखना। आंख, कान, नाक, त्वचा, जननांग, जीभ, दिमाग, इन पर संयम रखो। आंख से गलत मत देखो, कान से गलत मत सुनो, जननांग के साथ छेड़छाड़ मत करो, जीभ से स्वाद के चक्कर में मत पड़ो और जीभ से गलत मत बोलो, दिमाग को एकाग्र करो बस। ये आपका पहला नियम कंप्लीट हो चुका है। अभी मैंने जो आपको पच्चीस सेकंड में बताया वो यूट्यूब पर उपलब्ध brahmcharya से रिलेटेड पचास प्रतिशत वीडियो का निचोड़ है, ठीक है। एक बार और देख लो ढंग से। अगला है भोजन का नियम या फिर अपने पाचन तंत्र को मजबूत करो। देखो, अगर आप भोजन को नियम के अनुसार करते हो तो आपका पाचन तंत्र अपने आप मजबूत हो जाएगा और आपको अलग से कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। देखो, जैसा खाओगे अन्न वैसा होगा मन। इससे brahmcharya का क्या लेना देना है वो भी सुन लो। अगर बेकार चीजें खाओगे, तला हुआ नॉनवेज, फास्ट फूड, स्पाइसी, तो मन भी बेकार होगा और brahmcharya तन से ज़्यादा मन पर निर्भर होता है। और अगर आप गंदी चीज़ें खाकर मन को गंदा कर लेते हो तो आप दस दिन से ज़्यादा कभी भी brahmcharya का पालन नहीं कर सकते। इस बात को मैं लिख कर दे सकता हूँ। और अगर आप सही सात्विक शुद्ध भोजन भी नियम के अनुसार नहीं खाते तो आप brahmcharya का पालन लंबे समय तक नहीं कर सकते, ठीक है। क्योंकि गलत तरीके से खाया हुआ भोजन कभी भी अच्छे से नहीं पचता। उसके साइड इफेक्ट जैसे कि नाइटफॉल, कब्ज, फोड़े, फुंसी, आलस, सरदर्द, पेट दर्द, गैस, ऐसी चीज़ें बनी रहती हैं। और जो लोग गलत भोजन को भी गलत तरीके से खाते हैं उनको तीस की उम्र में ही बुढ़ापा आ जाता है और उनका शरीर कभी भी नहीं उभर पाता। अब आपको भोजन कौन सा, कब, कैसे और कितना करना है वो सुन लो। बस अगला डेढ़ मिनट थोड़ा सा भी स्किप मत करना। देखो, भोजन को जमीन पर बैठकर और हाथ से खाना चाहिए। जमीन पर बैठकर खाने से आपकी जठराग्नि तेज हो जाती है और भोजन का कण कण पचता है। लेकिन अगर आप भोजन के निवाले को बत्तीस बार चबाकर खाओगे तो वो सीधा आपके खून में बदलेगा। रस का तो बीच में कोई मैटर नहीं है, क्योंकि अब आपने उस भोजन के निवाले को इतना चबा लिया है वो सीधा रस बन चुका है और अब आपके शरीर में जाते ही वो खून में बदल जाएगा। इसलिए अगर आपको बहुत जल्दी रिजल्ट चाहिए तो खाने को चबाकर खाया करो। अब हाथ से भोजन खाने से आपके भोजन में सकारात्मक ऊर्जा आती है, लेकिन वो भोजन सात्विक होना चाहिए। अगर वो भोजन तामसिक है या फिर विरुद्धाहार भी है तो आपको कुछ भी फायदा नहीं होगा हाथ से खाने का। भोजन करने का अगला नियम यह है कि भोजन से पहले अन्नपूर्णा को, यानी कि जो आपके आगे भोजन रखा है उसको दिल से नमन करो। इससे क्या होगा, आपका मन शांत होगा और आप हैवान की तरह भोजन नहीं करोगे। अगला है भोजन के एक घंटे पहले और दो घंटे बाद तक पानी बिल्कुल भी ना पिए, ठीक है। जब भी आप भोजन करें तो चबाते समय ये सोचे कि मैं जो भी खा रहा हूँ ये मेरे शरीर में पूरा लगेगा और इसका मुझे जल्दी रिजल्ट मिलेगा। इसे प्लेसबो इफेक्ट कहते हैं और इसकी डिटेल्ड वीडियो मैं वन के सब्सक्राइबर पर बनाऊंगा, तो इसलिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो और कमेंट में एटी ओम लिख देना। अगला है विरुद्धाहार और तामसिक भोजन से जितना हो सके उतना बचें, क्योंकि ये हमारे शरीर के लिए नहीं बने, ठीक है। तामसिक भोजन में मांस, मदिरा, अंडा, दवाइयाँ, कॉफ़ी, चाय, ये सब चीज़ें आती हैं। विरुद्धाहार की बहुत लंबी सूची है, कहोगे तो एक डिटेल्ड वीडियो बना दूंगा, नहीं तो आप गूगल पर जाकर सर्च कर सकते हो।
अगर आप भोजन के इन नियमों को Follow करते हो जो मैंने आपको पिछले डेढ़ से दो मिनट में बताई, अगर नहीं समझ में आई तो दोबारा देख लो, तो आपको कभी भी नाइटफॉल नहीं हो सकता और आपको किसी भी तरह का रोग कभी नहीं होगा। brahmcharya का लंबे समय तक पालन कर पाओगे, ठीक है। तीसरा नियम जिसकी वजह से आप लंबे समय तक brahmcharya Follow कर पाओगे, तीन चीज़ें हैं इसमें, ध्यान, प्राणायाम और मेहनत। ध्यान करने से आपके मन में गंदे ख्याल कभी नहीं आएंगे और आपका मन शुद्ध रहेगा और शुद्ध मन ही brahmcharya की निशानी है। अगला है प्राणायाम। प्राणायाम करने से आपके brahmcharya की ऊर्जा ताकत में बदलेगी और आपके अंदर अथाह बल आएगा, लेकिन थोड़ा सा लंबा समय जरूर लगेगा। और लेकिन अगर आप एक्सरसाइज वर्कआउट भी करते हो तो आपके अंदर बहुत जल्दी बल आ जाएगा और आपका मन खुश हो जाएगा, आप प्राउड फील करने लगोगे, जिससे आप लंबे समय तक brahmcharya Follow कर पाओगे। चौथे नियम में मैं आपको दो चीज़ें बताना चाहूँगा। सबसे पहला, हमेशा व्यस्त रहो और अपने गोल को अचीव करने में लगे रहो, ठीक है। और अगला है डिमोटिवेट मत हो। मैंने कई लोगों को देखा है वो brahmcharya का पालन करते आ रहे हैं लेकिन उनको अच्छा रिजल्ट नहीं मिल पाता क्योंकि उनका testosterone लेवल कम होता है कुछ गलतियों की वजह से। तो अगर आप testosterone लेवल Increase करना चाहते हो सस्ते प्राइस में, तो मैंने आपको सस्ते फूड बता रखे हैं जो आपके घर में मिल जाएंगे। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो की लिंक है, जाकर उस वीडियो को पूरा देख लो और अपना testosterone लेवल Increase कर लो। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद जय भारत। कमेंट में एटी ओम लिख देना और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।